नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel competition preparation पे। I hope आप सारे बहुत अच्छे होंगे और अच्छे से पढ़ाई भी कर रहे होंगे। इस वीडियो में हम SSC CGL 2021 के mensuration के सभी 25-26 प्रश्न हैं वो करने वाले हैं और सारे प्रश्नों की ट्रिक भी बताऊंगा और बेसिक से भी जहाँ ज़रूरत लगती है, क्योंकि mensuration में अगर आपको फॉर्मूले याद हैं तो फिर ज़्यादा दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं होती। कई बार ऑप्शन एलिमिनेशन से भी हो जाता है, फैक्टर वैक्टर देख लेते हैं, ग्यारह का फैक्टर बाईस। लेकिन अब SSC ऐसी इतनी चालाक हो गई है ना कि वो आपको जो ऑप्शंस देती है वो भी सारे ग्यारह से कट रहे होते हैं। तो ऐसा ऑप्शन एलिमिनेशन वाली मेथड अगर यूज कर पाएँ, प्रैक्टिस के साथ यूज कर पाएँ तो ठीक है, अदरवाइज आपके फॉर्मूले अगर याद रहेंगे mensuration के सारे प्रश्न हो जाएंगे। mensuration में बेसिक अगर किसी को भी प्री से मेंस लेवल का पढ़ना है, mensuration स्टार बैच प्लेलिस्ट है, आप ज़रूर देखें, ठीक है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। PDF मैं टेलीग्राम पे डाल दूंगा, telegram channel की लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप लोग ज़रूर ज्वाइन करें। तो चलो पहले प्रश्न पे आ जाते हैं। देखो, एक थे आर्किमिडीज दादा। आर्किमिडीज दादा कहते थे कि कोई चीज़ को दूसरी चीज़ में अगर डुबोया जाता है, किसी द्रव्य या लिक्विड में डुबोया जाता है, तो वो वस्तु द्वारा जो, देखो आपने देखा होगा एक खाली गिलास लेके, पहले मैं समझा दे रहा हूँ, खाली गिलास मान लो, इसमें भरा है कोई लिक्विड, मान लो पानी, दूध, कुछ भी भरा है। आपने उठाया दो बिस्किट इसमें डाल दिया, ओरियो वाले, ठीक है। आप देखते होंगे यहाँ तक पहले पानी भरा था, अगर कांच का ग्लास है जिससे पारदर्शी यानी ट्रांसपेरेंट है तो आप देखते होंगे पानी अब यहाँ तक आ गया। क्यों? क्योंकि ये जो दो ओरियो बिस्किट आपने डाले इसमें, उसका जो वॉल्यूम होगा वो इस पानी, पानी के आयतन के बराबर वॉल्यूम ओरियो बिस्किट उठाएगा। तो यानी ये जो पानी उठा है इसका जो वॉल्यूम होगा वो किसके बराबर होगा, ओरियो बिस्किट के वॉल्यूम के। सेम कॉन्सेप्ट यहाँ पे है। कहा आठ सेंटीमीटर भुजा वाले एक ठोस घन को सोलह सेंटीमीटर लंबाई, आठ सेंटीमीटर चौड़ाई और पंद्रह सेंटीमीटर ऊंचाई वाले एक आयताकार कंटेनर में गिराया जाता है जो आंशिक रूप से भरा है। यदि घन पूरी तरह से डूब जाता है तो जल स्तर कितना उठेगा। देखो, एक घनाभाकार कंटेनर था, घनाभाकार कंटेनर मतलब क्यूबॉइड था, या इस तरह से कंटेनर था, इसमें मान लो पानी भरा हुआ था, पानी भरा हुआ था, पानी यहाँ तक कुछ पानी था, ठीक है। अब क्या हुआ, हमने इसमें डाल दिया एक क्यूब, क्या डाल दिया, क्यूब डाल दिया। ये मान लो छुटकू सा क्यूब है, ये इसमें हमने गिरा दिया। अब इसके कारण से पानी यहाँ तक पहुँच गया, यानी पानी के लेवल में एच ऊंचाई की वृद्धि हुई। तो जो पानी का, पानी किसके शेप में, जब आयताकार कंटेनर यानी क्यूबॉइड में रखा हुआ है तो क्यूबॉइड के शेप में ऊपर उठे, यानी इस एच ऊंचाई के क्यूबॉइड का जो आयतन होगा वो आठ सेंटीमीटर भुजा के जो घन है इसके आयतन के बराबर होगा, बस इतना सा। तो आपको पता है एच ऊंचाई के कंटेनर का वॉल्यूम कितना हो जाएगा, आपको पता है लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई एच मान लेना कि एच ऊंचाई तक बढ़ा है। तो आप कहेंगे कि जो पानी उठा उसका आयतन कितना हो गया, sixteen into eight into H, ये बराबर किसके हो जाएगा, घन के आयतन के। घन का आयतन होता है भुजा का क्यूब या एच का क्यूब, आठ का क्यूब, तो आठ गुणे आठ गुणे आठ लिख लो।
समझदारी इसी में है, आठ से आठ को काटो, आठ से इसको काटो दो, दो से आठ कट जाएगा चार, यानी एच की वैल्यू चार आ गई। एच हमने माना कितना किसको था, जितना पानी ऊपर की तरफ उठा है। पूछा गया समबाहु त्रिभुज की ऊंचाई क्या होगी जिसकी प्रत्येक भुजा, अब आपको पता होगा कि समबाहु त्रिभुज की अगर भुजा ए हो तो उसकी ऊंचाई ए रूट तीन बटे दो होती है, ये सबको पता होगा, नहीं पता तो स्टार बैच Geometry Playlist या Triangle का वीडियो देख लें। तो आपको भुजा दी गई आठ, तो आठ रूट तीन बटे दो इसकी ऊंचाई हो जाएगी, यानी आठ रूट तीन बटे दो यानी चार रूट तीन इसकी ऊंचाई हो जाएगी। देखिएगा अगला प्रश्न क्या कहा गया, कहा गया width of path around a square field is 4.5 metre and its area is this one, find the cost of fencing the path at the rate of 100 per metre square. कहा गया एक पाथ था वर्गाकार, इसके चारों तरफ एक रास्ता बना हुआ है, ये आपका रास्ता है, ठीक है। अब आपका रास्ता है, आपको जाने देंगे नहीं जाने देंगे वो खेत के मालिक पे डिपेंड करता है। अब देखो कहा गया कि ये जो रास्ते की चौड़ाई है यानी दिस वन इज 4.5, ठीक है। आपको पता है अगर साइड ए है वर्ग की तो ये पूरी बड़े वाले की कितनी हो जाएगी, साढ़े चार इधर साढ़े चार इधर, यानी ए प्लस नौ इसकी हो जाएगी। यहाँ से अगर हम एरिया निकालने जाए रास्ते का तो बड़े वाले वर्ग का एरिया यानी ए प्लस नाइन का स्क्वायर, और इसमें से घटा देंगे अंदर वाले यानी ए स्क्वायर, और ये बराबर दिया गया एक सौ पाँच दशमलव सात पाँच। अब आप ए निकाल लेंगे, फिर आपको कितने को पेंट करना है, कितने को बाड़ लगाना है, रास्ते के चारों ओर कहा गया ना कि सॉरी यहाँ पे फेंसिंग द पाथ पूछा गया। अब कई लोग क्या कंफ्यूज हो रहे थे कि इधर हम पाथ पे इधर फेंसिंग करेंगे या इधर हम फेंसिंग करेंगे, तो SSC ने जो आंसर दिया था वो इधर अंदर फेंसिंग करके दिया था, यानी इसको फेंसिंग करना है, यानी आपको फेंसिंग कितना करना है, परिमाप के बराबर, यानी फोर ए को फेंसिंग करना है। अब आप देखिए पहले यहाँ से ए की वैल्यू निकालिए, ए की वैल्यू निकालने जाएंगे तो A square minus B square होता है A plus B into A minus B, यानी two A plus nine into nine, nine से इसको काट देंगे, नाइन इक्कम नाइन, नाइन इक्कम नाइन, ये नौ सत्तर तिरसठ, नौ पच्चीस पचहत्तर, यानी टू ए प्लस नाइन बराबर इतना, यानी टू ए बराबर two point seven five, two A बराबर टू पॉइंट सेवन फाइव। अब आपको फेंसिंग कितने की करनी है, फोर ए की, यानी फोर ए कितना हो जाएगा यहाँ से फाइव पॉइंट फाइव, ठीक है, यानी फाइव पॉइंट फाइव मीटर को आपको फेंस करना है। एक मीटर फेंस करने का रुपया लगता है सौ, तो पाँच पॉइंट पाँच को पाँच सौ पचास हो जाएगा। कुछ लोग कह रहे थे बाहर वाले हिस्से को फेंस करो, तो बाहर वाले हिस्से कितना हो जाएगा आपका, हो जाएगा four A plus thirty six को फेंस करेंगे। अब फोर ए प्लस थर्टी सिक्स को फेंस करोगे तो कितना हो जाएगा, कितना हो जाएगा फोर्टी वन पॉइंट फाइव। अरे देखो बाहर वाले रास्ते की भुजा कितनी है, ए प्लस नाइन, मतलब बाहर ये रास्ते, ये जो रास्ता है इसकी बाहरी भुजा कितनी है ए प्लस नाइन, तो उसका परिमाप फोर ए प्लस छत्तीस हो जाएगा। उसको फेंस करोगे तो कितना रुपया लगेगा, फोर ए प्लस छत्तीस, फोर ए बराबर पाँच पॉइंट पाँच, छत्तीस जोड़ दोगे इकतालीस पॉइंट पाँच हो जाएगा, उसमें सौ से गुणा कर लेना है। देखो कहा गया छिन्नक के रूप में एक पैंतीस सेंटीमीटर ऊंची बाल्टी पानी से भरी है, इसके निचले और ऊपरी सिरे की त्रिज्याएं दी गई हैं। कहा गया अगर इसको एक बेलनाकार ड्रम में ये पानी डाला जाता है जिसकी आधार त्रिज्या बीस सेंटीमीटर है तो ड्रम में कितनी ऊंचाई तक पानी आएगा। थोड़ा सा मैं ऊपर इसको स्लाइड करूंगा, देखो क्या कहा गया, एक छिन्नक में पानी भरा हुआ है। छिन्नक समझ रहे हो, एक शंकु होता है जिसके ऊपर से एक शंकु निकाल दिया जाता है, उसको छिन्नक कहते हैं, ठीक है। ये छिन्नक था, इसकी ये वाली रेडियस स्मॉल कैपिटल आर दे दिया गया, ये स्मॉल आर, ऊंचाई दिया दिया गया एच। अब इसको, ये इसमें जो पानी था उसको हमने उठाया और एक सिलेंडर में डाल दिया। सिलेंडर बोले तो बेलन में डाल दिया। बेलन में कितने ऊंचाई तक पानी आएगा, आपको ये आयतन जिस जितना पानी का आयतन है उसको इसके एच ऊंचाई के आयतन के बराबर कर देना है, एच की वैल्यू निकाल लेनी, ठीक है। शंकु का आयतन क्या होता है पहले आप समझेंगे। शंकु का आयतन होता है पाई, मतलब शंकु छिन्नक का pi h by three into r square plus r square plus r r. इसको हमें किसके बराबर करना है, बेलन के आयतन के, यानी सिलेंडर के आयतन के। सिलेंडर की रेडियस मान लो आर डैश है तो पाई आर डैश स्क्वायर, मान लो इसमें एच ऊंचाई तक पानी भर जाता है। पाई से पाई काटने में कोई दिक्कत नहीं। कितनी ऊंचाई तक पानी भरा है, देखो पैंतीस, यानी एच बराबर पैंतीस दिया, यानी पैंतीस बटे तीन इधर लिखा हुआ है। आर स्क्वायर यानी कि कैपिटल बारह स्क्वायर प्लस अट्ठारह स्क्वायर, यानी कि बारह स्क्वायर प्लस अट्ठारह स्क्वायर कितना हो जाएगा, एक सौ चौवालीस प्लस तीन सौ चौबीस और प्लस आर गुणे आर यानी कितना हो जाएगा दो सौ सोलह बराबर आर डैश स्क्वायर कितना हो जाएगा बीस का स्क्वायर चार सौ और गुणे एच, ठीक है। पाँच से काट दोगे अस्सी, पाँच से काटोगे सात, ठीक है। आठ से काटोगे दस हो जाएगा, आठ से काटोगे आठ दूनी सत्ताईस हो गया, आठ से काटोगे आठ चौको बत्तीस, हाँ हाँ चालीस पॉइंट पाँच हो जाएगा, आठ से काट दोगे अट्ठारह हो जाएगा, यानी एच बराबर कितना हो जाएगा, इसको दस को भी डिवाइड कर दो, यहाँ टू पॉइंट सेवन हो जाएगा, यहाँ चार पॉइंट जीरो पाँच हो जाएगा, यहाँ एक पॉइंट आठ हो जाएगा, यानी एच बराबर कितना है सात बटे तीन गुणे इतना। अब सात बटे तीन गुणे इतना करना है, पहले तीन से भी काट दो, ये जीरो पॉइंट सिक्स हो गया, ये तेरह पॉइंट पाँच हो गया, नहीं तेरह वन पॉइंट थ्री फाइव हो गया, वन पॉइंट थ्री फाइव हो गया और ये पॉइंट नाइन हो गया, ठीक है। जोड़ोगे ये one point five, one point five plus one point three five, तो ये कितना हो जाएगा two point eight five, two point eight five में सेवन का मल्टीप्लाई कर दोगे, टू पॉइंट एट फाइव गुणे सेवन करना है तो ये कितना हो जाएगा सात पच्चीस पैंतीस, सात अट्ठे छप्पन तीन उनसठ, सात दूनी चौदह पाँच उन्नीस, उन्नीस दशमलव नौ पाँच ऊंचाई तक। तो आपको ये याद रखना है कि शंकु को छिन्नक का यानी कि कोन फ्रस्टम को वॉल्यूम कितना होता है। वॉल्यूम के बीच का डिफरेंस बताना है किसका, सात सेंटीमीटर त्रिज्या वाले एक गोले और सात सेंटीमीटर त्रिज्या और दस सेंटीमीटर ऊंचाई वाले एक शंकु के आयतनों में अंतर बताना है। अब देखो आपको गोले का आयतन पता है कितना होता है, four by three pi r cube, यानी आप लिख देंगे four by three pi into r cube, सात का क्यूब। इसमें से निकालना कितना है शंकु का आयतन, शंकु का आयतन कितना होता है एक बटे तीन पाई आर स्क्वायर, सात का स्क्वायर गुणे एच दस। यहाँ से आपको सात स्क्वायर पाई बटे तीन निकाल सकते हो, सात स्क्वायर पाई बटे तीन हमने निकाल लिया। अब बचा कितना, सात स्क्वायर पाई बटे तीन निकल गया तो यहाँ पे बचा अट्ठाईस और यहाँ पे कितना बचा सात स्क्वायर पाई बटे दस, तो ये बचा सात स्क्वायर गुणे पाई की वैल्यू बाईस बटे सात गुणे एक बटे तीन और गुणे अट्ठारह लिखा हुआ है, ठीक है।
काट पीट लो, सात से इसकी पावर कट गई, तीन से ये कटा, सात छक बयालीस गुणे बाईस, बयालीस गुणे बाईस, यूनिट डिजिट कितना हो जाएगा चार, तो आपका आंसर कितना हो जाएगा बयालीस गुणे बाईस, वैसे आठ सौ से ज़्यादा और यूनिट डिजिट चार, या बयालीस गुणे बाईस करोगे तो बाईस दूना चौवालीस, बाईस चौको अठासी, चार बानवे अपने आप आंसर। जब मैंने ये प्रश्न mensuration के शुरू किया था तो मैंने आपको क्या बताया था, फॉर्मूले अगर आपको पता है तो ये सारे प्रश्न हो जाएंगे, नहीं पता तो रोना बैठ के। कहा गया गोले का आयतन उतनी ही त्रिज्या के बेलन के आयतन के बराबर है, बेलन की त्रिज्या और ऊंचाई का अनुपात ज्ञात। कहा गया गोले का आयतन, गोले का आयतन क्या होता है चार बटे तीन पाई आर क्यूब, स्फीयर का वॉल्यूम क्या होता है चार बटे तीन पाई आर क्यूब। कहा गया ये जो है उतनी ही त्रिज्या के बेलन के आयतन के बराबर, बेलन का आयतन कितना होता है पाई, रेडियस उतनी ही है जितनी गोले की थी यानी आर स्क्वायर और गुणे एच। अब यहाँ से देखो पाई आर स्क्वायर काट दो, पाई आर स्क्वायर कट गया, यानी एच बराबर चार बटे तीन आ रहा है। तो बेलन की त्रिज्या यानी आर और बेलन की ऊंचाई का अनुपात बताना है, यानी आपको आर बटे एच बताना है, ठीक है, आर बटे एच। तो यहाँ से आप कह सकते हैं चार बटे तीन आर बराबर एच, तो एच को अगर हम इधर ले आएंगे तो आर बटे एच बराबर हो जाएगा तीन बटे चार, यानी अनुपात कितना हो गया तीन अनुपात चार। क्लियर। अगले प्रश्न में इन्होंने कह दिया कि how many small solid spheres of radius five millimetre can be made from a solid metallic cone of base radius इतना एंड हाइट इतना। यानी आपको एक कोन दिया गया, उसको पिघला के हमें गोले बनाने छोटे छोटे से। आपसे पूछा गया कितने गोले बनेंगे। यहाँ पे देखो गोले की त्रिज्या जो दी गई है वो दिया गया है फाइव मिलीमीटर। आपको मैं बता दूं कि यहाँ पे लिख लेना एक सेंटीमीटर, पहले एक मीटर बराबर सौ सेंटीमीटर और एक सेंटीमीटर बराबर होता है दस मिलीमीटर, ये लिख लेना कहीं, ठीक है, ताकि आपको याद रहे। अब देखो आपको मैंने हमेशा बताया कि एक चीज़ को पिघला के दूसरी चीज़ बनाई जाती है तो दोनों का वॉल्यूम कांस्टेंट होता है। हमने पिघलाना क्या है, शंकु, शंकु का वॉल्यूम होता है एक बटे तीन पाई पूरे रेडियस का स्क्वायर। रेडियस दिया गया इक्कीस सेंटीमीटर, इसको मिलीमीटर में बदलेंगे दो सौ दस मिलीमीटर, यानी कि दो सौ दस गुणे दो सौ दस और गुणे एच, ऊंचाई तीस सेंटीमीटर यानी तीन सौ मिलीमीटर। ये बराबर हमने कहा गोले, मान लो एन गोले बनते हैं तो एन गोले का वॉल्यूम कितना हो जाएगा N four by three pi into R cube. R कितना है पाँच गुणे पाँच गुणे पाँच। ये नॉर्मल सा प्रश्न बन गया। आप एन की वैल्यू कैलकुलेट करनी है, पाई बाई थ्री से पाई बाई थ्री कैंसिल हो गया, यानी यहाँ से एन बराबर हो जाएगा चार गुणे पाँच बीस, बीस से तो ये आपका ख़त्म हो गया, ये पंद्रह आ गया, ठीक है। अब आपका बच्चा पच्चीस, पच्चीस यहाँ लगा दो बटे में, पच्चीस पाँच पच्चीस पच्चीस पाँच तिया पंद्रह, पाँच से काटोगे बयालीस हो जाएगा। अब इसी को सॉल्व कर लेना है, यानी आपका हो गया छः सौ तीस गुणे बयालीस, या छः सौ तीस गुणे बयालीस ना लिखो, दो सौ दस गुणे एक सौ छब्बीस लिख लो, इतना आपका आंसर हो जाएगा। एक जगह जीरो लगाओ, इक्कीस छक्के एक सौ छब्बीस, हासिल आई बारह, इक्कीस दूना बयालीस, बारह चौवन, हासिल आएगी पाँच, इक्कीस इक्यानवे इक्कीस पाँच छब्बीस, आंसर आ जाएगा आपका।
हमने क्या कहा, कहा कि 32 सेंटीमीटर व्यास वाला एक बेलनाकार बर्तन आंशिक रूप से पानी से भरा है। 12 सेंटीमीटर त्रिज्या वाला एक ठोस धातु का गोला इसमें गिराया जाता है। बर्तन के स्तर में पानी में कितना वृद्धि होगी? देखो कहने का मतलब वही फिर पहला प्रश्न बन गया। देखो ये मान लो बेलन था, इसमें मान लो यहाँ तक पानी था, कहाँ तक, यहाँ तक, ये पानी से भरा हुआ था, कोई लदालद भरा हुआ था। इसमें हमने क्या गिरा दिया, एक गोला गिरा दिया। गोला मान लो पूरी तरह से डूब गया, यहाँ पे आ गया धरातल पे, और इसके कारण ये एच ऊंचाई की वृद्धि हुई पानी में, पानी के स्तर में एच ऊंचाई की वृद्धि हुई। तो ये वृद्धि क्यों हुई, जो गोले का आयतन है वो इस, इस पार्ट के आयतन के बराबर हो जाएगा, यानी गोले का आयतन कितना हो जाएगा, चार बटे तीन पाई आर क्यूब, चार बटे तीन पाई गुणे कितने रेडियस का गोला गिराया गया, बारह सेंटीमीटर, यानी कि बारह का क्यूब, तो बारह गुणे बारह गुणे बारह, चार बटे तीन पाई आर क्यूब, ये बराबर कितना हो जाएगा, एच ऊंचाई के बेलन के आयतन के बराबर, यानी पाई इंटू आर स्क्वायर कितना दिया गया, गोले का व्यास दिया गया बत्तीस, तो त्रिज्या हो जाएगी सोलह, यानी सोलह गुणे सोलह गुणे एच लिख लेना है। यहाँ से कुछ कट पीट रहा हो तो काट पीट दो, तीन से कटा चार, चार चौको सोलह, फिर बारह बार में एक सौ चौवालीस, सोलह से डिवाइड करोगे नौ, तो एच की वैल्यू कितनी आ गई, नौ। आपको मैंने हमेशा से बताया है कि एक वर्ग का विकर्ण अगर दे दिया जाए, वर्ग देखो, वर्ग की भुजा अगर ए होती है भाई साहब समझिएगा, वर्ग की भुजा ए होती है तो इसका विकर्ण कितना होता है, ए रूट टू। अब अगर हम इसके एरिया की बात करें तो एरिया कितना होता है वर्ग का, ए स्क्वायर। ए स्क्वायर को हम ऐसा लिख सकते हैं two A square by two, लिख सकते हैं, नहीं लिख सकते, आप कहेंगे बिल्कुल। तो हम लिख सकते हैं half into two A square को रूट टू ए का होल स्क्वायर लिख सकते हैं, यानी हमने कह दिया एरिया जो हमने निकाली वो हो गया half into root two A क्या है डायगनल, यानी इसकी एरिया बराबर हो गई हाफ इंटू डायगनल का स्क्वायर, यही तो हो गया। अब यहाँ पे पुट कर दो, आपने कहा डायगनल की लंबाई ए प्लस बी है तो इसका एरिया कितना हो जाएगा, half into A plus B का होल स्क्वायर, यही आपका आंसर हो जाएगा, half into A plus B का होल स्क्वायर। ये प्रश्न यहाँ पे सही कर लेना, half into A plus B का, अच्छा ठीक ठीक, half into A A plus B का होल स्क्वायर, या आप इसको फैक्टर में खोल दो, मतलब इसका फॉर्मूले में खोल दो तो ये हो जाएगा A square plus B square plus two A B, plus two A B में अगर दो से डिवाइड करोगे तो ए बी हो जाएगा, यानी half into A square plus B square plus A B आपका आंसर आ जाएगा। पॉलिश करने को कहा जाए तो हमेशा याद रखना पॉलिश कभी वॉल्यूम नहीं होता, एरिया होती है, किसी क्षेत्र को हम पॉलिश करते हैं ना कि आयतन को पॉलिश करते हैं, समझ रहे हो। तो कहा गया एक लकड़ी के बेलन की वक्र पृष्ठ को पचास रुपये पर मीटर की दर से पॉलिश करने का, पॉलिश नहीं पॉलिश करने की कुल लागत क्या होगी, व्यास इतना दिया गया, ऊंचाई इतनी दी। देखो जो हम पॉलिश करते हैं वो कर्व्ड सरफेस एरिया को पॉलिश करने को कहा गया, और बेलन के लिए कर्व्ड सरफेस एरिया होती है टू पाई आर एच। आपने कहा इतना आ जाएगा और एक मीटर स्क्वायर को पॉलिश करने का खर्चा इतना है। आप पहले सारा मीटर में बदल लो, तो व्यास अगर सत्तर सेंटीमीटर दिया गया है तो रेडियस पैंतीस सेंटीमीटर हो जाएगी। इट मीन्स कि उसकी रेडियस zero point three five metre हो जाएगी। यानी हमें पॉलिश कितना एरिया करना है, टू पाई आर एच, यानी दो गुणे बाईस बटे सात गुणे R zero point three five metre में बदल रहे हैं, और गुणे एच, एच कितना है छः। इसको पॉलिश करना है। एक मीटर स्क्वायर का पचास रुपये है तो इतने मीटर स्क्वायर का गुणे में पचास लगा दो। फॉर्मूला याद होता धड़ाक करके उत्तर निकालते हैं।
कुछ इस प्रश्न में था नहीं, यहाँ से उठाया, यहाँ पॉइंट लगाया, ये कटा दो हो गया, दो दो कट गया, बाईस छक्के एक सौ बत्तीस, एक सौ बत्तीस पंचे कितना हो जाएगा छः सौ साठ, क्योंकि तेरह एक सौ तीस पंचे होता है छः सौ पचास और दो पंचे दस उसमें और जोड़ देंगे यानी छः सौ साठ उत्तर। क्लियर। कहा गया लंब वृत्त का, लंब वृत्त का मतलब होता है लंब वृत्त, कर्व सरफेस और राइट सर्कुलर, यहाँ पे सिलेंडर दे देना चाहिए था, ठीक है, <clears throat> यहाँ पे सिलेंडर मेंशन किया गया हालांकि, तो प्रश्न को सही से लिखें। The curved surface area of right circular cylinder, curved surface area अभी हमने निकाला कितना होता है टू पाई आर एच, यानी दो गुणे बाईस बटे सात गुणे आर. रेडियस कितनी दी गई है, रेडियस हमें नहीं दिया गया, यानी तीन दस रेडियस लिख लो और गुणे एच, ठीक है, और ये बराबर आपको दिया गया छः सौ सोलह, ठीक है। आपको इसके आधार का क्षेत्रफल दिया गया, आधार का क्षेत्रफल कितना होता है हमेशा समझिएगा, आधार वृत्ताकार होता है और रेडियस अगर आर हो तो उसका क्षेत्रफल हो जाता है पाई आर स्क्वायर, जो कि दिया गया अड़तीस पॉइंट पाँच। इसको लिख लो पाई को बाईस बटे सात, यानी बाईस बटे सात गुणे आर स्क्वायर, ग्यारह दूना बाईस, ग्यारह से तीन दशमलव पाँच हो गया, आर स्क्वायर बराबर हो गया तीन दशमलव पाँच गुणे सात बटे दो यानी कि तीन दशमलव पाँच, यानी यहाँ से रेडियस बराबर आ जाएगी तीन दशमलव पाँच। अब थोड़ा सा समझदारी दिखाओ, आपसे कहा गया था इसका आयतन निकालना है, आयतन निकालना है तो कोई दिक्कत नहीं, आपको पता है आयतन कितना होता है पाई आर स्क्वायर एच, आपको पता कितना है पाई आर एच, दोस्तों इसको डिवाइड कर दो तीन सौ आठ हो जाएगा, यानी अगर हम इसमें आर से मल्टीप्लाई कर दें तो आपका आयतन आ जाएगा। आप कहोगे बिल्कुल, क्योंकि पाई आर एच लिखा है, आर से मल्टीप्लाई कर दो तो आर से इधर मल्टीप्लाई तो आर से इधर भी मल्टीप्लाई, आर की वैल्यू है सात, सात बटे दो यानी कि तीन दशमलव पाँच, दो से काटोगे एक सौ चौवन हो जाएगा, एक सौ चौवन में सात से सात चौको अट्ठाईस, सात पच्चीस पैंतीस, दो सैंतीस, सात इक्यानवे सात तीन दस, तो आपका आंसर हज़ार अठहत्तर आ जाएगा। ये प्रश्न समझ में आ रहा है। कहा गया गोले का पृष्ठ क्षेत्रफल, हमेशा गोले का पृष्ठ क्षेत्रफल अगर रेडियस आर है फोर पाई आर स्क्वायर होता है, ये कितना दिया गया एक्स, ठीक है। आयतन गोले का कितना होता है चार बटे तीन पाई आर क्यूब, ये कितना दिया गया वाई। आपसे कहा गया वाई बराबर चौदह एक्स, यानी ये बराबर है चौदह एक्स के, यानी चौदह गुणे फोर पाई आर स्क्वायर. तो आपको गोले की त्रिज्या निकालनी, फोर पाई से फोर पाई काट दो, आर स्क्वायर से ये कट जाएगा, यानी आर बटे तीन बराबर चौदह, यानी आर बराबर चौदह तीन बयालीस। बताओ इस प्रश्न में कुछ था नहीं, लेकिन बस आपको फॉर्मूला जानना था। इस प्रश्न को मैंने डिटेल में करवाया है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सीरीज में। देखो आपसे कहा कि दस सेंटीमीटर भुजा वाले एक घन के प्रत्येक फलक से चार सेंटीमीटर व्यास का एक अर्धगोलाकार गड्ढा काटा जाता है, शेष ठोस का पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात करो। देखो सबसे पहले समझो कि अगर कोई एक, समझ में आया, यानी a hemispherical depression of diameter this one is cut from each surface. मैंने आपको बताया कि अगर प्रत्येक सरफेस से, तो देखो यहाँ पे ट्रिक से करवा दूंगा तो आप वाह वाह ही करने लग जाओगे, वरना मास्टर तो ट्रिक से करवाता नहीं। समझो हमेशा हमेशा याद रखना कि अगर हम <coughs> एक गोलाकार गड्ढा काटते हैं, ठीक है, अगर हम प्रत्येक सरफेस से गोलाकार गड्ढा काटते हैं तो जो पृष्ठीय क्षेत्रफल बचता है वो हमेशा बचता है कितना, कितना बचता है आप कहेंगे हमेशा बचता है Six A square, six A square plus प्रत्येक फलक से काटा गया six A square plus six pi R square, ये बचता है हमेशा। अगर हमने छः छः साढ़े छः से फलक से काटा तो six A square plus six pi R square, अगर मान लो एन फलक से काटते तो six A square plus N pi R square होता, ठीक है। तो हमने यहाँ पे छः फलक से काटा है तो यहाँ पे six A square plus six pi R, basic से मैंने करवा रखा है, जाके देख लेना। अब यहाँ पे छः ले लो कॉमन, छः कॉमन ले लिया, ए स्क्वायर एक इसकी क्यूब के लिए भुजा तो ये सौ हो गया, प्लस पाई आर स्क्वायर बाईस बटे सात गुणे रेडियस कितनी दी गई, अगर व्यास चार दिया गया तो रेडियस हो जाएगी दो, दो का स्क्वायर चार, यानी ये हो गया छः गुणे सौ छः सौ प्लस बाईस चौको अट्ठासी बटे सात लिखा हुआ, अट्ठासी बटे सात को काटोगे तो बारह सही चार बटे सात आ जाएगा, हो जाएगा नहीं हो जाएगा, ठीक। अब छः का इसमें मल्टीप्लाई हुआ है बारह सही छः चार चार बटे सात में, तो ये हो गया छः सौ, बारह छः बहत्तर सही चौबीस बटे सात, चौबीस बटे सात को लिख सकते हैं तीन सही तीन बटे सात, यानी कि तीन इसमें जुड़ जाएगा तो ये तीन बटे सात बचेगा, यानी छः सौ प्लस पचहत्तर सही तीन बटे सात, यानी छः सौ पचहत्तर सही तीन बटे सात आपका उत्तर। तो ये फॉर्मूला नोट कर लेना कि अगर किसी घन में से प्रत्येक फेस में से चीज़ें काटी जाती हैं, मतलब अर्ध गोलाकार अर्ध गोलाकार हेमीस्फेरिकल डिप्रेशन काटा जाता है, तो जो सरफेस एरिया बचता है वो तब बचता है सिक्स ए स्क्वायर, यानी कि घन का सरफेस एरिया, और प्लस सिक्स ए स्क्वायर। अब मान लो एन काटे गए होते तो एन पाई आर स्क्वायर होता है, ठीक है। इस प्रश्न में आप बहुत कंफ्यूज होते हो। देखो आपसे कहा गया छः मीटर गहरी और पैंतीस मीटर चौड़ी एक नदी ढाई किलोमीटर प्रति घंटे की दर से बह रही है, समुद्र में प्रति मिनट गिरने वाले पानी की मात्रा की। देखो एक बात बताओ, मान लो ये नहर है आपकी, ठीक है, नहर क्यूबॉइड के फॉर्म में है, ये देखो, ये मान लो नहर से पानी गिर रहा है। अब आपसे कहा गया कि इसकी जो गहराई है वो छः मीटर है, this one is six metre, चौड़ी है पैंतीस मीटर, और इसकी लंबाई लंबाई वही होगी जो एक मीटर में जितना पानी जितनी दूर तक जाएगा, एक मिनट में इतनी दूर तक पानी जाता है तो वो उसकी लंबाई हो जाएगी। यानी आपको दिया गया कि ढाई किलोमीटर प्रति घंटे, यानी हम कह सकते हैं पच्चीस सौ मीटर प्रति घंटे, यानी एक मिनट में पच्चीस सौ बटे साठ, यानी कि दो सौ पचास बटे छः, यानी एक सौ पच्चीस बटे तीन आपकी क्या हो गई, लंबाई हो गई। तो आपको पता चल गई लंबाई, आपको पता चल गई चौड़ाई, और आपको पता चल गई ऊंचाई। तो एक मिनट में गिरने वाले पानी की मात्रा हमेशा अगर लंबाई चौड़ाई ऊंचाई दे दिया गया तो घनाभ होगा, तो घनाभ का आयतन होता है एल बी और इंटू एच। तो एल बी एच कर दो एक सौ पच्चीस बटे तीन गुणे छः गुणे पैंतीस, यानी आपका हो जाएगा एक सौ पच्चीस बटे तीन गुणे छः गुणे पैंतीस, तीन दूनी छः, एक सौ पच्चीस दूना दो सौ पचास गुणे पैंतीस, खटाखट काट दो, जीरो पैंतीस पंचे एक सौ पचहत्तर हासिल आएगी सत्रह, पैंतीस दूना सत्तर और सत्रह सतासी।
तो आपका सतासी सौ पाँच हो गया। और चूंकि metre into metre into metre है तो मीटर क्यूब हो जाएगा। कहा गया लंब वृत्तीय बेलन के आधार की परिधि, आधार क्या होता है? सर्कुलर, उसकी परिधि टू पाई दिया गया, आयतन दिया गया, बेलन का वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल निकाला। सॉरी सॉरी <coughs> देख रहे हो, अगर सुबह उठ के चाय ना पियो तो यही होता है। टू पाई आर दिया गया, कितना है? बासठ पॉइंट आठ। आपको आयतन कितना दिया गया? पाई आर स्क्वायर एच कितना दिया गया? सतासी सौ बानवे। आप यहाँ से आर निकालो, अगर इसमें डिवाइड करके दो से गुणा कर दो, या आप एक काम करो यहाँ से आर निकालो, आर निकालोगे तो आपका कितना हो जाएगा भैया, ये दो पाई आर यानी दो गुणे बाईस बटे सात और गुणे आर बराबर बासठ पॉइंट आठ, चौवालीस से कम चौवालीस, चौवालीस ना काटो, ग्यारह दूना बाईस, ग्यारह से काटोगे ग्यारह पच्चे पच, ग्यारह पच्चे पचपन, ये कट क्यों नहीं रहा बे? हाँ चार से काटोगे, हाँ चार से काट दो, चार से काटो ही, तो चार से काटोगे दो कट जाएगा, ग्यारह कट जाएगा, चार से काटोगे पंद्रह दशमलव सात हो जाएगा, यानी आर बराबर आ जाएगा। एक बात बताओ, हाँ अच्छा तीन दशमलव एक चार लेने को कहा गया, ठीक है, यही हम गलती कर रहे थे, यहाँ पे देख लिया करो कि क्या लेना है। तो two pi R N two into three point one four into R बराबर हो गया बासठ पॉइंट आठ, ये सीधे इसका बीस गुना लिखा, यानी आर बराबर हो जाएगा दस, आर बराबर दस हो गया। अगर हम इसमें दस से डिवाइड कर दें तो पाई आर एच कितना हो जाएगा आठ सौ उन्यासी दशमलव दो। और आपको क्या निकालने कहा गया है? वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल, जो कि होता है कितना है टू पाई आर एच, तो दो से इधर भी गुणा कर दो, दो से गुणा करोगे दो दूनी चार, दो नौ अट्ठारह, दो सत्ते चौदह एक पंद्रह, दो अट्ठे सोलह एक सत्रह, सत्रह सौ अट्ठावन दशमलव चार आपका उत्तर हो जाएगा। गोले का आयतन दिया गया, व्यास पूछ लिया गया। गोले का आयतन कितना होता है? चार बटे तीन पाई आर क्यूब यानी बाईस बटे सात और गुणे आर क्यूब, आर का क्यूब बराबर अड़तालीस सौ इक्यावन। आपको व्यास निकालना है यानी टू आर निकालना है, ध्यान देना। ग्यारह दूना बाईस, चार सौ इकतालीस, यानी ये हो गया आर क्यूब बराबर चार सौ इकतालीस, इक्कीस का स्क्वायर और इक्कीस का गुणा यानी इक्कीस का क्यूब बटे आठ, दो का क्यूब। आर क्यूब बराबर इतना, तो आर बराबर कितना हो जाएगा इक्कीस बटे दो, यानी आपको व्यास निकालना है टू आर यानी कि इक्कीस हो जाएगा। कहाँ पे है? इक्कीस आंसर। कुछ लोग कहते हैं कि आपकी कैलकुलेशन अच्छी है, इस वजह से प्रश्न जल्दी कर लेते हो। मैंने कब कहा कि तुम कैलकुलेशन ना सही करो बे? मैंने तो हमेशा कहा कि तुम भी सही कर लो। कोई कहता कि अरे तुम्हारे पास मेथड बहुत अच्छी नहीं है, कैलकुलेशन अच्छी है। अरे तो कैलकुलेशन अच्छी है, मान लो मेथड बहुत अच्छी नहीं है, ठीक है कोई बात नहीं, तुम्हारे टीचर के पास तो मेथड भी अच्छी है, कैलकुलेशन भी अच्छी है ना, फिर काहे नहीं आते नंबर, फिर काहे नहीं समझा पाते। तो ये मैं हमेशा कहता हूँ यार, तुम कैलकुलेशन स्पीड अपनी अच्छी करो, फॉर्मूले याद रखो, बेसिक कॉन्सेप्ट याद रखो, धड़ाधड़ चटकाओगे। और जिन लोगों को लगता है मैं ट्रिक नहीं कराता, बेटा आप मेरी सारी क्लासेस नहीं देखते, इसका मतलब ट्रिक मैं वो कराता हूँ जहाँ पे यूजफुल मुझे लगता है बेसिक से आप करोगे तो वहाँ कम टाइम लगेगा, तो वहाँ बेसिक से करवाता हूँ। जहाँ पे मुझे लगता है इसकी ट्रिक बतानी ज़रूरी है और ट्रिक कहाँ से आई ये भी बतानी ज़रूरी है, तो वहाँ पे वो भी बताता हूँ, ठीक है। बाकी आपके दिमाग के उपज है, जो चीज़ें समझनी है समझो। कहा गया बीस सेंटीमीटर बाई दस सेंटीमीटर बाई आठ सेंटीमीटर के एक बंद बॉक्स को बनाने के लिए कार्डबोर्ड कितना लगेगा। हमेशा समझिएगा कि कार्डबोर्ड बंद बॉक्स कह दिया गया तो बंद बॉक्स से ये समझ आ गया कि पूरी सरफेस एरिया होगी। और हमेशा याद रखना पूरी सरफेस एरिया होती है two L B plus B H plus H, होती है नहीं होती? आप कहेंगे होती है नहीं होती, ये हमें नहीं पता, हमें ये पता है कि फॉर्मूला यही होता है। तो लगा दो two times of L B, बीस गुणे दस दो सौ, बी गुणे एच अस्सी और प्लस आठ एक सौ साठ, दो सौ चालीस दो सौ चार सौ चालीस दूना आठ सौ अस्सी, फॉर्मूला याद रखना। अब मान लो बंद करने का ना कहा गया होता तो, तो आप कहते two times of L B जो लिया था वो ना लेते, यानी two times of B H plus H L लेते, यानी B plus L into H हो जाता, ये होता अगर बंद बॉक्स ना बनाना होता। क्योंकि सात सेंटीमीटर कोर वाले किसी ठोस घन से एक ठोस गोला काटा जाता है, शेष ठोस का आयतन इतना है, गोले का व्यास बताओ। आपने क्या निकाला, सात सेंटीमीटर कोर वाला घन था, उसमें से कितना बचा है इतना, तो यानी कि हमारे कटा कितना, यानी हमने काट के निकाला कितना, गोले का आयतन के बराबर, यानी आपने कहा गोले का आयतन है चार बटे तीन पाई आर क्यूब, यानी चार बटे तीन गुणे बाईस बटे सात और गुणे आर क्यूब, ये कितना है, इसमें से कुछ मात्रा निकाली गई तो इतनी बची, यानी कितनी मात्रा निकाली गई गोले के आयतन के बराबर, तो गोले का आयतन कितना हो जाएगा, इतना का क्यूब, सात का क्यूब मतलब घन का आयतन माइनस इतना, सात का क्यूब कितना हो जाएगा तीन सौ तैंतालीस माइनस एक सौ तिरसठ सही एक बटे तीन, यानी कि कितना हो जाएगा <clears throat> चार सौ नब्बे बटे तीन, तो ये कितना हो जाएगा, तीन से गुणा करोगे तो ये कितना हो जाएगा, चौंतीस तिया होता है एक सौ दो और ये हो जाएगा एक हज़ार बीस, एक हज़ार उनतीस में से चार सौ नब्बे घटाना है, यानी कि छः सौ पाँच सौ उनतालीस हो जाएगा बटे तीन, यही तो हो गया, देख लेना, ठीक है। अब चार बटे तीन गुणे बाईस बटे सात गुणे आर क्यूब बराबर इतना, तो आपको गोले का व्यास निकालना है, ग्यारह दूना बाईस, ग्यारह से काटोगे ये उनचास हो जाएगा मेरे हिसाब से, ठीक है, यानी आपका हो गया तीन क्यों आ रहा है यहाँ, हाँ तीन से तीन कट जाएगा, ठीक है कोई बात नहीं। तो यहाँ से हमारा आर क्यूब बराबर हो गया आठ आर क्यूब बराबर उनचास, यानी आर क्यूब बराबर हो गया उनचास बटे आठ, उन नहीं सॉरी सात भी जाएगा ना, तो ये आठ आर क्यूब बटे सात बराबर हो गया उनचास, यानी आर क्यूब बराबर हो गया उनचास गुणे सात, यानी कि सात का क्यूब बटे आठ बराबर दो का क्यूब, यानी आर क्यूब बराबर इतना, तो आर बराबर सात बटे दो। अब आर बराबर सात बटे दो हो गया तो व्यास आपका कितना हो जाएगा सात, काम खत्म हो गया, clear. This one is important प्रश्न, कई लोगों को ये गलत लग रहा था। कहा कि दो एक जैसे जगहों की ऊंचाई इतनी और इतनी है, छोटे जग की धारिता इतनी है, बड़े जग की धारिता। देखो ऊंचाई दी गई, आपको रेडियाई निकालनी, हमें उससे मतलब नहीं रेडियाई से, आपको पता है कि ये कैसे है, स्मॉलर जग्स, हाइट दिया गया है एंड दिया गया है आपको वेट, हाइट और सॉरी हाइट दिया गया और रेडियस दिया गया, इसका मतलब हमें कोन कॉनिकल ले या सिलेंड्रिकल ले हमें मतलब नहीं। आपने कहा कि कोनिकल होंगे तो मान लो कोनिकल है सिलेंड्रिकल है कुछ भी, मान लो सिलेंड्रिकल लेके देख रहा हूँ तो पहले सिलेंडर का वॉल्यूम कितना हो जाएगा पाई आर वन स्क्वायर और गुणे एच वन यानी कि आठ, दूसरे का हो जाएगा पाई are to square यानी कि पाई गुणे are to square और गुणे बारह, ये बराबर दिया गया अस्सी बटे समथिंग, ठीक है। अब आप कहेंगे एक बात बताओ गुरु, मैंने कहा क्या, आपने <clears throat> आपने कहा कि हमें दूसरे वाले घर घन की धारिता बतानी है, ठीक है। <clears throat> जग के एक तरह होने का मतलब होता है कि R one square by H one, मतलब आर वन बटे एच वन बराबर are to बटे एच टू होता है। कहने का मतलब समझिए, अगर कहा जाए दो जग एक तरह के हैं, यानी कि आर वन बटे एच वन पहले के लिए जो रेडियस और हाइट का रेशियो होगा वही दूसरे के लिए होगा। तो यहाँ से हम कह सकते हैं कि आर वन बटे are to बराबर एच वन बटे एच टू, राइट, क्लियर, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। यानी यहाँ से आपका R one by R two का whole square is equal to कितना हो जाएगा, H one by H two का होल स्क्वायर, इट मीन्स आठ बटे बारह का होल स्क्वायर, यानी कि कितना हो जाएगा, आठ बटे बारह कितना होता है, दो बटे तीन का स्क्वायर, यानी कि चार बटे नौ ये हो गया, और गुणे में ये कितना लिखा हुआ है, दो बटे तीन, और ये बराबर दिया गया अस्सी बटे समथिंग, चार दूनी आठ से अस्सी कटा दस, यानी एक्स बराबर कितना हो गया, नौ गुणे तीन सत्ताईस गुणे दस यानी दो सौ सत्तर। यही आपका उत्तर हो जाएगा। ये चीज़ याद रखना। क्या दिया गया, कहा गया कि the length of a wire of this radius that can be drawn from melting a solid copper sphere of diameter this one. आपको एक पर्टिकुलर चीज़ को पिघलानी है and you have to make some another shape, ठीक है। छः सेंटीमीटर व्यास के एक कोई गोला हो, तांबे का, लोहे का, आई डोंट केयर या you need not to worry about, और आपको पिघला के एक तार बनाना है। तार हमेशा सिलेंड्रिकल फॉर्म में बनता है, ठीक है। आपको उसकी रेडियस दी गई, ऊंचाई या लंबाई वही होगी। अब हमने पिघलाया क्या है, गोला। गोले का वॉल्यूम कितना होता है, चार बटे तीन गुणे पाई यानी बाईस बटे सात और गुणे आर क्यूब। आर कितना हो जाएगा भाई साहब, आर छः सेंटीमीटर व्यास है, यानी कि रेडियस हो जाएगी तीन सेंटीमीटर। अब तीन सेंटीमीटर को मिलीमीटर में बदल लो, मिलीमीटर में तीस सेंटीमीटर, यानी कि चार बटे तीन पाई गुणे बीस गुणे बीस गुणे बीस, ये तीस गुणे तीस गुणे तीस, ठीक है, ये हो गया। इसको पिघला के हमने क्या बनाया, हमने बनाया एक बेलन। पाई इंटू आर कितना दिया गया बेलन के लिए, जीरो पॉइंट वन, यानी जीरो पॉइंट वन गुणे जीरो पॉइंट वन और गुणे लंबाई को एल मान लो, ये दोनों बराबर कर दो, खटाक खटाक कट गया, तीस से इससे कटा दस हो गया, zero point one zero point one काट के इसके बाद दो जीरो लग जाएंगे, यानी एल बराबर हो जाएगा चार गुणे हज़ार, चार हज़ार हो गया, और गुणे नौ के बाद डुअल जीरो, चार नौ छत्तीस के बाद पाँच जीरो आपका उत्तर हो जाएगा। क्या कहा गया, कहा गया दो संकेंद्रित वृत्तों के बीच घिरे एक वृत्ताकार पथ की आंतरिक परिधि। देखो पथ अगर इस तरह से है, इसकी आंतरिक रेडियस स्मॉल आर है, तो स्मॉल आर वाले यानी आंतरिक परिधि यानी टू पाई स्मॉल आर बराबर हो गया दो गुणे पाई बाईस बटे सात गुणे स्मॉल आर बराबर दो सौ चौंसठ, बाईस दूना चौवालीस छक्के दो सौ चौंसठ, यानी स्मॉल आर बराबर हो गया सात छक्के बयालीस हो गया। <clears throat> कहा गया पथ का क्षेत्रफल क्या है, अच्छा चौड़ाई दी गई तीन मीटर, यानी दिस वन इज गिवन तीन, ठीक है, तीन मीटर। अब आपको बताना है पथ का क्षेत्रफल। पथ का क्षेत्रफल हमेशा होता है pi into capital R square minus small R square, होता है नहीं होता।
आप कहेंगे कैपिटल आर कैसे निकलेगा, आपने कहा इंटरनल रेडियस बयालीस है तो आउटर रेडियस बयालीस तीन पैंतालीस, यानी कि हो गया बाईस पाई बाईस बटे सात गुणे आर प्लस आर, तो बयालीस दूना चौरासी तीन सतासी हो जाएगा, और आर माइनस आर तीन। इसी को सॉल्व करना है। <clears throat> ठीक है, निकालो। तो ये पहले आप निकालो सत्तासी तीन, तीन सात से काटोगे सात एकम सात हो जाएगा, बारह पॉइंट पाँच के करीब हो जाएगा। ठीक है, बारह पॉइंट पाँच में बाईस से गुणा करोगे तो आप लिख लो ग्यारह गुणे पच्चीस गुणे तीन लिख लो, यानी ग्यारह गुणे पचहत्तर हो गया, ग्यारह पच्चीस पचपन, ग्यारह सत्तर सत्तर पाँच बयासी, यानी आठ सौ पच्चीस के करीब आपका आंसर आएगा, जो कि इतना है। देखो संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल दिया गया सम पिरामिड का, आधार क्या है वर्गाकार। पिरामिड क्या होता है, देखो ये वर्ग है, ठीक है, इसकी पिरामिड है तो एक शीर्ष होगा जहाँ पे सारे ये ऐसे ऐसे ज्वाइन कर दो, ठीक है, ज्वाइन कर दिया हमने, ये लो ज्वाइन हो गया। अब ये पिरामिड बन गया। पिरामिड के संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल कितना होता है, अगर इसकी स्लैंट हाइट एल मान लें तो आपका होता है बेस रेडियस यानी A square plus four times of four surfaces बनेंगे और जो कि त्रिभुजाकार बनेंगे, यानी four four into half into base इनका क्या होगा वर्ग की भुजा और इंटू स्लैंट हाइट, ये बराबर दिया गया, ठीक है। अब ये आपका आ गया यानी A square plus two A L दिया गया, ये बराबर आपका कितना दिया गया है दो सौ आठ, <clears throat> ठीक है, ठीक है, बोलो सही है। अब यहाँ से A square plus two A L में से ए ले लो कॉमन, तो ए कॉमन लोगे ए प्लस टू एल बचेगा, ठीक है, ए प्लस टू एल बचेगा, कितना बचेगा A plus two L, A से काट दो, ए बराबर आठ है तो आठ दूनी सोलह, आठ छः अड़तालीस, यानी ए प्लस टू एल बराबर छब्बीस, यानी A L A plus two L छब्बीस है तो टू एल बराबर कितना हो जाएगा छब्बीस माइनस आठ यानी कि अट्ठारह, यानी एल बराबर कितना हो जाएगा नौ। तो आपको ये समझना है कि ये जो सरफेस है ये त्रिभुजाकार होगा और त्रिभुजा इसकी ऊंचाई तिर्यक ऊंचाई एच मानी जाए तो इसका एरिया कितना हो जाएगा, आप कहेंगे half into base into slant height. Clear. कहा गया एक घन पिंड के विकर्ण की लंबाई इतनी है, विकर्ण हमेशा घन के लिए होता है साइड इंटू रूट थ्री यानी एच इंटू रूट थ्री, ये आठ रूट तीन दिया गया। ये प्रश्न क्यों पूछा गया मुझे नहीं पता, आपको पता हो ज़रूर बताना। आपसे कहा गया इसका आयतन हमेशा आयतन होता है ए का क्यूब, ए का क्यूब बोले तो आठ का क्यूब यानी कि पाँच सौ बारह, आपका उत्तर जेब में रख। त्रिभुजाकार मैदान की जो ऊंचाइयां दी गई मतलब भुजाएं दी गई हैं इतनी है। अब देखो बारह से काटोगे तीन, बारह से काटोगे चार, बारह से काटोगे पाँच, तीन चार पाँच के रेशियो में, यानी ये क्या हो जाएगी भाई साहब, ये हो जाएगा राइट एंगल Triangle, और राइट एंगल Triangle का एरिया होता है half into base into height, तो इन दोनों को गुणा कर दो, तीन सौ साठ गुणे चार सौ अस्सी। आपने कहा इसका जो क्षेत्रफल है वर्ग के क्षेत्रफल के बराबर, वर्ग की भुजा ए हो तो ए स्क्वायर के बराबर, दो से कटा ये हो गया एक सौ अस्सी। अब इसको काट पीट लो, काटोगे पीटोगे तो आपका आंसर कितना आ जाएगा, देखो <clears throat> देखो एक काम करो, साठ यहाँ से निकालो तो ये तीन बचा, साठ यहाँ से निकालोगे आठ बचेगा, और साठ साठ का साठ का स्क्वायर हो जाएगा, यानी आपने कहा ए स्क्वायर बराबर साठ का स्क्वायर गुणे चौबीस, चौबीस को क्या लिख सकते हो चार गुणे छः यानी कि दो का स्क्वायर गुणे छः, अब ये ए यहाँ से कितना हो जाएगा, साठ दूना एक सौ बीस का तो रूट निकल के आ जाएगा, एक सौ बीस स्क्वायर का एक सौ बीस हो गया रूट छः, यानी साइड कितनी आ गई एक सौ बीस रूट छः, काम खत्म। देख लो कहा गया सात सेंटीमीटर और सात त्रिज्या और सात सेंटीमीटर ऊंचाई के एक ठोस शंकु को सात सेंटीमीटर त्रिज्या वाले दो ठोस गोलों के साथ पिघला के सात सेंटीमीटर त्रिज्या का एक ठोस बेलन बनाया गया। हमने क्या काम किया, देखो सात सेंटीमीटर त्रिज्या और सात सेंटीमीटर ऊंचाई के एक ठोस शंकु को, इसका आयतन कितना हो जाएगा एक बटे तीन पाई गुणे सात स्क्वायर गुणे सात सात स्क्वायर गुणे सात, अरे रेडियस भी और हाइट भी दोनों सात है तो आर आर स्क्वायर यानी सात का स्क्वायर और गुणे ऊंचाई सात यानी सात का क्यूब हो जाएगा। इसको हमने किसके साथ मिला है, दो गोलों के साथ। गोलों का वॉल्यूम होता है चार बटे तीन pi into small R cube, R बराबर तीन सात दिया गया तो सात का क्यूब हो जाएगा। इसको पिघला के हमने क्या बनाया, बेलन बनाया। बेलन के बेलन का कहा गया त्रिज्या सात दिया गया, यानी बेलन जो हमने बनाया वो उसका आयतन हो जाएगा पाई इंटू सेवन स्क्वायर गुणे एच। अब एच निकालना है, ठीक है। अब देखो यहाँ से देखो सात का क्यूब सात का क्यूब सॉरी सॉरी सात का स्क्वायर सात का स्क्वायर और सात का स्क्वायर कट गया, पाई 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 कट गया, यानी ये आपका एच बराबर हो गया सात बटे तीन और प्लस दो चौको आठ सत्ते छप्पन बटे तीन, तो ये तिरसठ बटे तीन यानी कि इक्कीस हो जाएगा। एच बराबर इक्कीस आ गया। अब एच बराबर इक्कीस तो बेलन का वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल निकालना है, यानी कि दो गुणे पाई बाईस बटे सात गुणे आर सात दिया गया और गुणे एच कितना है इक्कीस, सात सात कट गया, चौवालीस गुणे इक्कीस निकालना है, इक्कीस चौको चौरासी, इक्कीस चौको चौरासी आठ बानवे, तो आपका आंसर। अगला प्रश्न बहुत सुंदर सा, बहुत सुसज्जित, सबसे अच्छा प्रश्न है mensuration का। कहा गया बाईस पॉइंट पाँच metre high tent is in the shape of frustum of a cone surmounted by, surmounted मतलब ऊपर रखा हुआ, बाई ए हेमिस्फीयर, यानी कि एक छिन्नक है, छिन्नक मतलब कोन था उसका ऊपरी हिस्सा लाज इसकी किसी ने काट ली नाक, अब ये इस तरह से बन गया, इसके ऊपर एक हमने अर्धगोला रख दिया। इसका जो बेस का मतलब दोनों साइड का दो बेस बनते हैं फ्रस्टम में, तो एक का जो व्यास है वो उनतालीस है यानी कि रेडियस उन्नीस पॉइंट पाँच और ऊपरी हिस्से का इक्कीस दिया गया यानी दस पॉइंट पाँच इसका हो गया। इसकी पूरे की ऊंचाई जो दी गई वो दी गई आपको बाईस पॉइंट पाँच। आपको पता है कि ये जो हेमिस्फेरिकल भाग होगा इसकी ऊंचाई जो होती है वो रेडियस के बराबर होती है, यानी ये टेन पॉइंट फाइव हो गई, पूरी है बाईस पॉइंट पाँच तो ये कितना हो जाएगा बारह हो जाएगा। अब आपसे कहा गया कि अगर इसको बनाया गया है एक किससे, एक हमने इसको बनाया है कपड़े से, तो इसका बताना कितना कपड़ा आवश्यक हो। कपड़ा हमेशा लेटरल सरफेस एरिया के बराबर होता है, तो हेमिस्फीयर के लिए lateral surface area two pi R square हो गई, ठीक है। अच्छा, और इसके लिए कोन फ्रस्टम के लिए क्या होता है, कोन फ्रस्टम के लिए होता है pi into R plus R into H, मतलब एल, स्लैंट हाइट एल। अब एल कैसे निकलती है, हमेशा याद रखना कि स्लैंट हाइट जो होती है वो यानी कि स्मॉल एल बराबर होती है अंडर रूट में H square plus R minus R का होल स्क्वायर, ये होती है, ठीक है। एच ऊंचाई ये है, आर माइनस आर यानी उन्नीस पॉइंट पाँच माइनस दस पॉइंट पाँच का होल स्क्वायर। तो आप जोड़ दो तो आपका टोटल आंसर हो जाएगा टू पाई आर स्क्वायर, इधर कपड़ा लगा ऊपर और प्लस पाई आर. अब यहाँ पे खटाखट सॉल्व कर लो, तो यहाँ पे आप कॉमन क्या ले सकते हो, पाई इंटू टू गुणे आर स्क्वायर, आर स्क्वायर कितना, ये वाला रेडियस टेन पॉइंट फाइव का स्क्वायर यानी कि इक्कीस बटे दो का स्क्वायर यानी चार सौ इकतालीस बटे चार हो जाएगा <clears throat> हो जाएगा प्लस ये कितना हो गया, आर प्लस आर उन्नीस पॉइंट पाँच और दस तो तीस हो जाएगा, और गुणे एल कितना हो जाएगा, आपने कहा एच बराबर है बारह और आर माइनस आर है नौ, तो बारह का स्क्वायर प्लस नौ का स्क्वायर कितना दे देगा, दो सौ पच्चीस का वर्गमूल पंद्रह यानी एल बराबर पंद्रह हो जाएगा। अब इसी को सॉल्व करना है, ये कटा दो हो गया, आपका बचा कितना, ये आपका बचा पाई गुणे ये कितना लिखा चार सौ इकतालीस बटे दो धन चार सौ पचास यानी कि चार सौ इकतालीस बटे दो प्लस चार सौ पचास को लिख सकते हैं चार सौ इकतालीस प्लस नौ सौ बटे दो यानी कि तेरह सौ इकतालीस बटे दो हो जाएगा। पाई से कर देना है गुणा, तो बाईस बटे सात से इसमें चपका के गुणा कर दो, चपका मतलब बगल बगल लिख के, दो से काटा ये ग्यारह हो गया, ग्यारह से काटा ग्यारह एक कम मल्टीप्लाई ग्यारह एक कम ग्यारह, ग्यारह चौको चौवालीस एक पैंतालीस, ग्यारह तीन तैंतीस पाँच तैंतीस चार सैंतीस और ग्यारह इक्यानवे ग्यारह तीन चौदह। इसको डिवाइड करना है सात से, डिवाइड डिवाइड कर दो भैया, तो सात दूनी चौदह, सात इक्कम सात, ये जीरो लगेगा, सात सत्ता उनचास, सही दो बटे सात आपका आंसर हो जाएगा। तो आपको जो जानना था वो ये था। तो कोन फ्रस्टम के लिए आपको वॉल्यूम भी समझना था और सरफेस एरिया भी समझना था। तो मैं फिर से बता दे रहा हूँ, ये कोन फ्रस्टम है, अगर इसकी रेडियस कैपिटल आर है, इसकी रेडियस स्मॉल आर है, ये आपका एच है, तो आप हमेशा समझना इसका वॉल्यूम तो होता है pi by three into R square plus R square plus R into R into H, ये होता है वॉल्यूम। लेटरल सरफेस एरिया की बात की जाएगी तो लेटरल सरफेस एरिया होता है pi into R plus R into slant height L, और स्लैंट हाइट एल बराबर होता है अंडर रूट में आर माइनस आर का whole square plus H square. ये हमेशा याद रखना, ये किसके लिए होता है, कोन फ्रस्टम के लिए, यानी कि शंकु छिन्नक के लिए, ठीक है, शंकु छिन्नक के लिए। क्लियर। आई होप आपको सारे क्वेश्चंस, सारे कॉन्सेप्ट समझ में आ गए होंगे। अगर समझ में आ गया तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें, दुश्मनों के साथ भी शेयर करना ना भूलें, उनको जलाएं। बाकी bye bye, take care, all the very best for all exams. Telegram channel join कर लेना, उधर आपको PDF मिल जाएगा। Love you.